जय सनातन धर्म की। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दर्शकों, एक बात आपने सुनी होगी, पैसा साथ नहीं जाएगा, क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाओगे, सब कुछ तो यहीं छूट जाएगा, फिर क्यों इस मोह माया में पड़े हो? ये धन, ये दौलत, इसके पीछे क्यों भागते हो? ये तुम्हारे किसी काम नहीं आएगी। ऐसी बातें आपने बहुत बार सुनी होगी और जो भी व्यक्ति आध्यात्म के मार्ग पर चलता है उसे तो ये बात अच्छी तरह से पता है। लेकिन सनातन के अंदर धन को लेकर के, संपत्ति को लेकर के क्या दृष्टिकोण है? क्या वास्तव में धन इस संसार में ही रहता है, मृत्यु के बाद हमारे साथ नहीं जाता है? क्या आखिर ऐसा हो सकता है कि एक व्यक्ति जो अपनी पूरी जिंदगी लगाता है पैसा कमाने में, और क्या वास्तव में मृत्यु के बाद उसे यहीं छोड़कर चला जाता है, वो उसके किसी काम की नहीं है? आज इन्हीं सभी प्रश्नों का उत्तर, सनातन उत्तर मैं आपको देने जा रहा हूं। दर्शकों, ज्योतिष जिसके बारे में मैंने आपसे कहा है कि ब्रह्मांड का पहला शब्द है ज्योतिष, तो मैंने यूं ही नहीं कहा है, ये ईश्वरीय संदेश है, ईश्वरीय आदेश है और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी मुझे मिली है, इसीलिए ये बात मैं आप लोगों के सामने कहता हूं। मैं कभी भी अपने मन की कोई बात आपसे नहीं कहता कि मेरे मन में कोई बात आई और मैंने आपसे कह दी। जब तक कोई ईश्वरीय आदेश नहीं होता, संदेश नहीं होता, मैं कभी भी वो बात आप लोग के सामने नहीं रखता हूं। इसीलिए दर्शकों, एक बात को समझिए कि इस ब्रह्मांड के अंदर नौ आयाम हैं, उन नौ आयामों में सात ऊर्जाएं भी हैं और हम मनुष्य पंच तत्व से मिलकर बने हैं। इसीलिए जो पंच तत्व से मिलकर के संसार में आया है, बना है, उसी के साथ बाकी के दो ऊर्जाएं कनेक्ट होती हैं और बाकी के दो आयाम यानी कि चार आयाम बाकी के शेष और दो ऊर्जाएं उन्हीं के साथ कनेक्ट होती हैं। ऐसे में एक बात को समझिए, ये मैं कई बात पहले भी आपको वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं कि पहले, दूसरे, तीसरे आयाम, तीसरी ऊर्जाओं के साथ में, इन तीन ऊर्जाओं के साथ में इस संसार का निर्माण होता है।
चौथी ऊर्जा जब इस ब्रह्मांड की मिलती है तो जीव जंतुओं का निर्माण होता है। ऐसे जीव जंतुओं का निर्माण जो अपनी प्रजाति को खुद बढ़ा सकते हैं, मूव कर सकते हैं, हमारे साथ संवाद कर सकते हैं, हमारी ही तरह उनकी भाषा है और हमारी ही तरह वो खाते पीते भी हैं। इसमें संसार के सभी जीव आ जाते हैं। लेकिन इस ब्रह्मांड का जब पांचवा तत्व सक्रिय होता है, तब हम मनुष्यों की उत्पत्ति होती है और इसीलिए कहा गया कि ये शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। ऐसे में जो बाकी के पहले के चार तत्वों से मिलकर जिनका शरीर बना है, उनके जीवन की पूर्ति के लिए ईश्वर ने ही व्यवस्था की है, उन्हें प्रकृति से ही सब कुछ मिल जाता है। इसीलिए आप देखिए, जंगलों के अंदर जानवर हैं, समुद्रों के अंदर जीव हैं, उनको अलग से कोई भोजन देने नहीं जाता है। उनकी व्यवस्था इस कुदरत ने इस तरह से की है कि वो कितने पैदा होंगे, किस संख्या में पैदा होंगे, उनकी संख्या नियंत्रण में कैसे रहेगी और उन्हें भोजन कैसे मिलेगा, ये सारी व्यवस्था इन चार आयामों के अंदर व्याप्त ऊर्जा उनके लिए कर देती है। लेकिन जब पांचवा तत्व हमें मिला है, ज्ञान का तत्व हमें मिला है, तो हमारे संसाधन सीमित नहीं हो सकते। ऐसे में पंच तत्वों से मिलकर जो शरीर बना है, हम इंसान बने हैं, हमारी जरूरतें, हमारा उद्देश्य, हमारी सीमाएँ अनंत है। इसीलिए हमारी इन जरूरतों को पूरा करने के लिए ही इस ब्रह्मांड के अंदर छठे तत्व की स्थापना होती है, या वो छठा तत्व बनता है जिसे हम कहते हैं शुक्र तत्व, अर्थात संसाधन। इसलिए इस धरती के सारे संसाधन केवल और केवल हम मनुष्य के लिए ही काम आते हैं, कोई दूसरा इनका उपभोग कर ही नहीं सकता। यहाँ तक कि देवी देवता भी इसका उपभोग नहीं कर सकते। उन्हें भी यदि इस संसार से कुछ चाहिए, इस संसार की कोई वस्तु चाहिए, तो वो हम मनुष्य के द्वारा ही धर्म कर्म के माध्यम से, यज्ञ हवन दान के माध्यम से ही वो उन ऊर्जाओं को ग्रहण करते हैं। इसीलिए कहा गया कि पंच तत्वों से मिलकर जो शरीर बना है, हमारा मनुष्य योनि है, ये दुर्लभ है, क्योंकि इस ब्रह्मांड के छठे तत्व का उपभोग केवल हम कर सकते हैं। और सातवें तत्व के अंदर ये पूरी की पूरी न्यायिक प्रणाली आती है, इस संसार के नियम कायदे आते हैं जिन्हें भगवान शिव संचालित करते हैं। ये बात मैंने आपको पहले भी कई वीडियो में बताई है। ये वो सनातन रहस्य है जिसके संदर्भ में आप पहले नहीं जानते थे, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से, यानी जो अब मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, ये सब ईश्वरीय आदेश से बन रहे हैं, उनकी कृपा से बन रहे हैं और इनमें उन्हीं का संदेश है जो मैं आपके सामने हूबहू वही रखता हूँ जो मुझे आदेश होता है।
ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंने 2023 में दिव्य शक्तियों का आह्वान किया था और उस समय मेरी भावना किसी चीज को पाने की नहीं थी, बल्कि जन कल्याण की थी कि हे ईश्वर, 2023 में प्राकृतिक आपदाएँ आएँगी तो आप कुछ ऐसा करें जिससे इस संसार की रक्षा हो सके और उसके लिए मैं आपका आह्वान करता हूं। केवल मेरी इतनी सी भावना थी। ऐसे में उन दिव्य शक्तियों ने मेरे लिए वो मार्ग सुलभ कराया है जहां मैं इस संसार की भलाई के लिए जो ईश्वरीय आदेश मुझे मिले वो मैं उन साधारण शब्दों में या उन रहस्यों को आपके सामने रख सकूं जो आपके जीवन को बदलने की ताकत रखते हो। इसीलिए दर्शकों, जो बात मैं कहता हूं वो सनातन सत्य है और बिना सनातन सत्य के मैं कोई बात ना आपको कहूंगा, ना मैंने आपको कोई बात कही है। बात हम कर रहे थे कि जब ब्रह्मांड की ये सात ऊर्जाएं इसी तरह से काम करती है तो एक मनुष्य भी अपने जीवन में धनार्जन करता है। लेकिन धनार्जन केवल इतना सा नहीं है कि आपने पैसा कमा लिया, उस पैसे के साथ आप एक ऊर्जा भी कमाते हैं, क्योंकि संसार की उत्पत्ति का रहस्य यही है कि यहाँ दो चीजें सदैव साथ चलती हैं, एक पदार्थ और एक ऊर्जा। कोई भी चीज केवल पदार्थ रूप में हो यह भी संभव नहीं है और कोई चीज केवल ऊर्जा के रूप में हो यह भी संभव नहीं है। इसलिए हर चीज यहाँ पदार्थ और ऊर्जा के रूप में विद्यमान है। इसीलिए जो धन हम कमाते हैं वो तो पदार्थ है, लेकिन उस पदार्थ के साथ एक ऊर्जा भी जुड़ी हुई है। इसीलिए सरकार क्या कहती है, ये काला धन है। भाई वो 500 का नोट कहां से काला दिख रहा है आपको? लेकिन हम कहते हैं ना ये काला धन है। तो ये काला रंग उसके ऊपर आया कहां से? ये कौन सा रंग है जो हमें दिख नहीं रहा, लेकिन हम बोलते हैं ये काला धन है। अरे ये तो पाप की कमाई है। उस पैसे के अंदर पाप कहां दिख रहा है आपको? कहीं नजर आता है? लेकिन जो कहा जा रहा है वो तो सत्य है। काली कमाई हो, पाप की कमाई हो, ये कही जा रही है बात, तो यहां सनातन अपना संदेश जरूर हमें दे रहा है। यानी जो धन हम कमाते हैं उस धन को कमाने के पीछे हमने किन ऊर्जाओं को शामिल किया है? सकारात्मक ऊर्जाओं को शामिल किया है। हमने अपने पांच तत्वों के अंदर उनका सही प्रयोग करके इसे अर्जित किया है या इनका दुरुपयोग करके इसे अर्जित किया है, यही उस धन के साथ वो ऊर्जा कनेक्ट होती है। यानी आपने अगर पांच तत्वों को प्रयोग करके अगर उससे आपने धन कमाया है, सकारात्मक तरीके से इनका प्रयोग करके धन कमाया है, तो वो सात्विक धन है, वो आपकी मेहनत की कमाई है, वो पुण्य की कमाई है। उसमें हमेशा बरकत रहेगी, हमेशा बरकत रहेगी। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि उसमें बरकत ना हो।
और जब आप वो कमाई ला करके घर में ईश्वर के सामने रखते हैं और आप कहते हैं, ईश्वर, कि आपकी दौलत से ही मुझे कमाई मिली है, आपके धन के भंडार से ही मुझे कमाई मिली है, ये मैं आपको समर्पित करता हूँ, अब इसे आशीर्वाद स्वरूप आप मुझे प्रदान करें। यहाँ आपका वो धन पुण्य की कमाई हो गई और वो कभी भी आपको बरकत न दे, ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन दूसरी तरफ हम अपने इन पंच तत्वों का प्रयोग करते हैं और गलत तरीके से प्रयोग करके धनार्जन करते हैं, चोरी करें, बेईमानी करें, जो भी कुछ करें, हम गलत तरीके बहुत सारे हो सकते हैं। ऐसे में जब हम गलत तरीके से इन धन को अर्जित करते हैं तो यहाँ उन पांच आयामों में व्याप्त नकारात्मक ऊर्जा को हमने अपनी ओर आकर्षित किया है, उस धन के साथ अपनी ओर आकर्षित किया है। यहाँ ये कमाई आपकी पाप की कमाई हो गई, यहाँ ये धन काला धन हो गया। अब इस काले धन को जब आप अपने जीवन में प्रयोग करते हैं तो आप देखिए, अगर आप भोजन कर रहे हैं उस पैसे से तो आपका तीसरा तत्व खराब हो रहा है। उस पैसे से यदि आप आनंद ले रहे हैं तो आपका दूसरा तत्व खराब हो रहा है। और यदि उस पैसे को आप दान कर रहे हैं ये सोच के कि मैं धर्म कर रहा हूं, तो यह आपका पहला तत्व भी खराब हो रहा है, क्योंकि आप किन ऊर्जाओं को ईश्वर को समर्पित कर रहे हैं, वो पाप की कमाई है, वो काली कमाई है। अगर आप ये सोचते हैं कि वो मैंने दान कर दी थोड़ी बहुत तो बाकी का धन मेरा शुद्ध हो गया, तो ये आपकी सबसे बड़ी बेवकूफी है। ईश्वर को वो काली कमाई का समर्पित किया हुआ धन कभी भी पवित्र हो ही नहीं सकता, बल्कि आपका पहला तत्व खराब होगा। उस पाप की कमाई के आने के बाद आपकी बुद्धि भी भ्रमित होती है, या आपका चौथा तत्व खराब होता है। उस पाप की कमाई के आने के पश्चात आप व्यसन करने लगते हैं, यहाँ आपका ज्ञान भी क्षीण होता है, यहाँ आपका पांचवा तत्व खराब होता है। और चूंकि वो धन आपने पाप की कमाई से किया है, पाप के तरीके से किया है, गलत तरीके से उसको अर्जित किया है, तो यहाँ छठा तत्व जो आपने संग्रहित किया है संसाधनों का इस प्रकृति का, वो भी आपका दूषित हो चुका है। ऐसे में इस जीवन में जो आपने कमाई की है, चाहे पाप से की हो चाहे पुण्य से की हो, यानी जो आपकी मेहनत की कमाई हो या पाप की कमाई हो, ये जो कमाई आपने इकट्ठी की है, इसकी समस्त ऊर्जा आपके साथ कनेक्ट रहती है। और जिस वक्त आप इस संसार को छोड़कर जाते हैं, यानी मृत्यु के पश्चात, यही ऊर्जा नौ आयामों की जो ये ऊर्जाएं हैं, यानी नौ आयामों में व्याप्त जो सात ऊर्जाएं हैं, ये आपके साथ ऊर्जा रूप में आपके सूक्ष्म शरीर के साथ कनेक्ट रहती हैं।
और जिस तरह का आपने जीवन जिया है, जिस तरह की कमाई आपने इस जीवन में की है, उसी के आधार पर आपका अगला जन्म निर्धारित होता है। और जिस जगह आप जन्म लेंगे, वहाँ आपको जितनी कमाई आपने यहाँ की है इस जन्म में, ठीक उन्हीं परिस्थितियों के अंदर आपका अगला जन्म होगा, जहाँ वही कमाई, वही दौलत पाप की हो चाहे पुण्य की हो, आपको पुनः मिलेगी संपत्ति के रूप में। तभी एक व्यक्ति झोपड़े में पैदा होता है और कोई व्यक्ति महलों में पैदा होता है। कोई व्यक्ति किसी महात्मा के घर में पैदा होता है और कोई व्यक्ति दुष्ट के घर में पैदा होता है। ये वो प्रक्रिया है जो सनातन प्रक्रिया है जिसके बारे में हम लोग नहीं जानते थे। ऐसे में जो आपको जन्म मिला है और जन्म के साथ अब चूँकि पिता की दौलत है तो वो आपकी है, पिता की संपत्ति आपकी है, माता पिता की सारी संपत्ति आपकी है, उस पर आपका अधिकार आपको जन्म के साथ मिला है, तो आपको ही क्यों मिला वो अधिकार? आप ही क्यों उसके घर में पुत्र बन के पैदा हुए या पुत्री बन के पैदा हुए? क्योंकि जो कमाई पिछले जन्म की आपकी थी, पाप की या पुण्य की, उसी के आधार पर आपको वो संसार मिला, वो परिवार मिला। चूँकि पिछले जन्म में आपने जिन जिन लोगों का साथ लेकर वो दौलत कमाई है, वही लोग इस जन्म में आपके साथी बनकर के आपके साथ आते हैं और आपका परिवार बनता है और अब आपका परिवार आपके साथ उस दौलत को भोगता है। अगर पुण्य की कमाई है तो बरकत होती है और पाप की कमाई है तो फिर जानते हैं घरों में क्या होता है। पैदा होते ही कोई ऐसा रोग मिल गया कि डॉक्टरों के पैसे खर्च हो रहे हैं, खूब पैसे खर्च हो रहे हैं, असाध्य रोग हो गया, स्थायी अपंगता मिल गई, कर्ज के तले डूबे हुए हैं। ये सारी की सारी जो परिस्थिति हमें मिलती है जन्म के साथ, ये हमारी वो दौलत है जो हमने पिछले जन्म में कमाई थी। पदार्थ वहीं रह गया क्योंकि इस धरती से बाहर पदार्थ जा नहीं सकता, लेकिन ऊर्जाएँ तो समस्त ब्रह्मांड में व्याप्त रहती हैं। इसीलिए आपके सूक्ष्म जीव के साथ, आपकी सूक्ष्म आत्मा के साथ, आपके सूक्ष्म शरीर के साथ वो दौलत, वो सातों आयाम की ऊर्जाएँ आपके साथ कनेक्ट रहती हैं। और जब आपका अगला जन्म होता है तो वही ऊर्जाएँ इस संसार में पुनः आती है और उन पदार्थों का संयोग बनाती है। अब यहाँ से आपको वही दौलत दोबारा मिल गई जिसे आप पिछले जन्म में छोड़कर गए थे। इसी कारण से आपके जन्म लेने का समय और आपकी परिवार की स्थिति ये आपको आपके प्रारब्ध के अनुसार मिलती है। दर्शकों, यही दौलत जो हम कहते थे कि हमारे साथ नहीं जाती है, ये हमारी बहुत बड़ी गलत धारणा है कि नहीं जाती है। ये आपकी कमाई हुई हर एक दौलत, आपका पुण्य, आपका पाप, हर चीज आपके साथ जाती है और अगले जन्म में आपको ठीक उसी स्थिति में मिलती है जिस स्थिति में आपको मिलनी चाहिए। इसे आप ऐसे समझिए कि जैसे आपने एक लाख रुपए बैंक में जमा कराए, अब आप निश्चित हो जाते हैं कि एक लाख रुपए आपके बैंक में पड़े हैं।
फिर आप थोड़े समय के बाद बैंक में जाते हैं और उन पैसों को निकलवाते हैं तो क्या आपको वही नोट मिलते हैं जो आपने बैंक को दिए थे? ऐसा नहीं होता। लेकिन उतने ही मूल्य के रुपए तो आपको मिलते हैं ना। हो सकता है आपने 500 500 की दो गड्डियाँ जमा कराई हो, लेकिन जब बाद में आप लेने जाएँ तो बैंक आपको 100-100 की 10 गड्डियाँ दे दे। तो यहाँ पर उसकी वैल्यू बराबर है, चाहे नोट कोई से भी हो। इसी तरह से हमारे इस जन्म में कमाई हुई दौलत की वैल्यू वही होती है जो हमें अगले जन्म में मिलती है, और अगले जन्म में जो दौलत हमें मिलती है वो ठीक उसी रूप स्वरूप में मिलती है जो हम पिछले जन्म में छोड़कर आए हैं, और यहीं से हमें उसको भोगना भी है। इसीलिए पाप की कमाई कभी भी हमारे जीवन को व्यवस्थित कर ही नहीं सकती है, और इसीलिए कहा जाता है ये पाप की कमाई है, ये काला धन है। काला धन कोई इसका मतलब ये नहीं होता कि उस धन का रंग काला है। पाप की कमाई का मतलब ये नहीं होता कि उस नोट के साथ कोई पाप जुड़ा हुआ है, उसके साथ वो ऊर्जा जुड़ी हुई है। अब यहाँ पर एक बात और आती है जिसे बताना बहुत आवश्यक है। अब जब आप किसी से धन लेते हैं या किसी का धन आपके पास आता है, चाहे वो सैलरी के रूप में आए, चाहे आप जो बिक्री करते हैं उसके रूप में आए, या किसी भी तरह से कोई धन आपके पास आता है, तो आपको नहीं पता ये धन कैसा है, ये पाप की कमाई का धन है या पुण्य की कमाई का धन है। यानी आप व्यापारी हैं, किसी ने आपके कोई व्यक्ति आपके पास आया, उसने पैसे दिए, आपसे सामान लेके चला गया। अब आपको क्या पता है जो दौलत लाया है ये पाप की है या पुण्य की है। तो यहाँ इस धन को पवित्र करने का एक माध्यम है, और माध्यम क्या है कि आप रोज जो आपकी कमाई है, अब चाहे बैंक में आ रही है तो भी, और आपके पास नगद आ रही है तो भी, नगद आ रही है तो उस पैसे को भी आप ईश्वर के सामने रखकर हाथ जोड़ करके आप ये कह सकते हैं, हे ईश्वर, ये जो आज धन मेरे पास आया है ये मैं आपको समर्पित करता हूं, आप इसे स्वीकार करें और इसे पवित्र करके मुझे पुनः सौंपने की कृपा करें। यह आपका धन पवित्र हो गया। यह अब किसी भी तरह की ऊर्जा जिस व्यक्ति ने उस दौलत को कमाने में लगाई थी और वो आपको देकर गया है, यहाँ ये दौलत आपकी पवित्र हो गई है, ये धन आपका पवित्र हो गया है। अब इस दौलत से, इस धन से आपको किसी भी तरह की कोई हानि नहीं हो सकती। इसीलिए दर्शकों, कई बार ऐसा होता है कि आप बहुत पुण्य की कमाई आपने की है, मेहनत की कमाई की है, घर में रखी है और अचानक चोरी हो जाती है। आप कहते हैं, ईश्वर मैंने ऐसा क्या किया, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ये चोरी मेरे साथ क्यों हुई? आपका बड़ा दिल दुखता है क्योंकि आपकी जीवन भर की मेहनत की कमाई थी, वो मेहनत के गहने थे, बड़ी मुश्किलों से आपने बनाए थे, कोई चोर आया आपको लूट के चला गया।
आप कहेंगे, हो सकता है पिछले जन्म में मैंने कोई ऐसा पाप किया हो। नहीं दर्शकों, ऐसा नहीं होता है। अगर पिछले जन्म में आपने कोई पाप किया है तो उसकी सजा अलग तरीके से होगी, इस तरह चोरी होकर के नहीं होगी। यहाँ ये चोरी इसलिए होती है कि जो दौलत आपके पास आ रही है, जो धन आपके पास आ रहा है, वो किन ऊर्जाओं को लेकर आ रहा है आपको नहीं पता। ऐसे में अगर कोई धन आपके पास ऐसा आ गया जो नकारात्मक ऊर्जाओं से ग्रसित है, किसी गलत तरीके से कमाया हुआ है, अब आपको क्या पता? आप ट्यूशन करते हैं, किसी के माँ बाप आकर के आपको फीस दे के गए हैं बच्चे की, आपको क्या पता उसके माँ बाप किस तरह से पैसा कमा रहे हैं? वो चोरी का है, बेईमानी का है, ईमानदारी का, आपको नहीं पता। ऐसे में आप लेके रख लेते हैं कि अरे ये तो मेरी ईमानदारी की कमाई है, मेहनत की कमाई है। नहीं दर्शकों, उस धन के साथ एक ऊर्जा भी आपने ली है। इसीलिए उस धन को जब तक आप ईश्वर के आगे समर्पित नहीं करेंगे, ईश्वर से प्रार्थना ही नहीं करेंगे कि हे ईश्वर इस धन को स्वीकार करें और अपने खजाने में से मुझे इसे लौटाने की कृपा करें, यहाँ ये प्रार्थना आपके उस पूरे धन को पवित्र कर देगी। और अब कोई चोर तो छोड़िए, अगर कहीं नोट गिर भी गया ना तो वह पैसा लौटकर आप तक आएगा, मजाल नहीं किसी की कोई उसको लेकर चला जाए। दर्शकों, इसीलिए एक बात ध्यान रखिए, धन की दौलत, संपत्तियां जो भी हम कमाते हैं, ये हमारे साथ हमेशा रहती है, ये कभी हमें छोड़कर नहीं जा सकती, क्योंकि ये इस सृष्टि के, इस ब्रह्मांड के सातवें आयाम की ऊर्जा है जो हमसे पृथक हो ही नहीं सकती। और इसीलिए दर्शकों, जब कभी आप किसी मंदिर में जाते हैं, किसी तीर्थ स्थल पर जाते हैं, वहां वो आपको एक दो रुपए का सिक्का या कोई सिक्का आपको देते हैं, आप बड़ी पवित्रता से उसको लेकर के आते हैं और अपने गले में रख देते हैं, अपनी तिजोरी में रख देते हैं। ऐसा आप क्यों करते हैं? उसकी वैल्यू तो एक दो रुपए है और आपके लिए तो वो कुछ भी नहीं है, लेकिन आप उस एक दो रुपए के सिक्के को भी परमात्मा की कृपा मान, उनका आशीर्वाद मानते हैं और इसीलिए उसकी ताकत को आप जानते हैं, समझते हैं और उसे आप अपनी तिजोरी में स्थान देते हैं। यहाँ हर चीज आप करते तो हैं, लेकिन क्यों करते हैं आपको नहीं पता था। और इसीलिए आज के वीडियो में मैंने आपके सामने ये सारी बातें रखी। उम्मीद करता हूं दर्शकों, आज का वीडियो आपको ये समझाने के लिए पर्याप्त है कि सनातन धर्म हमें किस तरह से धन कमाने के लिए प्रेरित करता है और उस धन को पवित्र कैसे किया जाता है। ये वो रहस्य है जो मैंने आप लोगों के सामने रखा है, ईश्वरीय कृपा से, ईश्वरीय आदेश से रखा है। इसे मानना या ना मानना ये आपके हाथ में है। उम्मीद करता हूं दर्शकों, मेरा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय सनातन धर्म।